दादी नानी ने बताए खाने को स्वादिष्ट बनाने के जबरदस्थ टिप्स नमबर एक, लंबे सफर के लिए पूडियां बनानी हो तो आटे को पानी के बजाए दूद में गूंद लें पूडियां कई दिनों तक खराब नहीं होंगी नमबर दो, आलू के चिप्स बनाते समय अगर पानी में एक चुटकी फिटकरी डाल दी जाए तो चिप्स सफेद बनते हैं नमबर तीन, पालक, मेथी, सरसो, आदी हरी सबजियों को सूखने से बचाने के लिए पॉलिथीन बैग में अलग-अलग बंद करके रखें, इस से सबजियां तरो ताजा रहेंगी नमबर चार, आलू की टिक्की बनाते समय उसमें थोड़ा अरारोट मिला दीजिये, टिक्की कुरकुरी बनेगी नमबर पांच, खाना बनाते समय हाथ चलने पर टूथ पेस्ट लगाने से चाला नहीं पड़ता और जलन में राहत मिलती है नमबर छे, लोहे की कड़ाई में खटी वस्तुएं कभी नहीं पकानी चाहिएं, इससे खादे पदार्थ काला हो जाता है और थोड़ी कड़वाहट भी आ जाती है नमबर साथ, दही बड़े की दाल फैटते समय उसमें बेकिंग पाउडर वे सोड़ा मिलाने से दही बड़े मुलायम वे फूले हुए बनते हैं नमबर आठ, हाथों से लस्तुन की गंद को दूर करने के लिए हाथों पर थोड़ा सा नमक मल लें नमबर नो, पूड़ियों के लिए आठा गूनते समय यदि थोड़ा सा बेसन मिला लें तो पूड़ियां करारी बनेंगी नमबर दस, यदि चावल बनाते समय पानी में थोड़ा सा घी डाल दें तो चावल चिपकेंगे नहीं, खिले खिले बनेंगे अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत थन्यवाद